सबी किसान भाईयों को भारत एगरी से एगरी डॉक्टर गजंद्र पडल का नमस्कार। किसान भाईयों, आज भारत एगरी के एगरी जुगाड में हम जानेंगे अपनी फसलों में प्रतिरोधक्षम तक कैसे बढ़ाएं, जिससे अधिक उत्पादन पाएं। किसान भाईयों, आज कभी से बहुती महद और पूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखें। किसान भाईयों, इस समय पे हमारी फसले ब्रद्धी विकास के सांसात, फूल और फल की अवस्ता पर हैं। इसलिए पोधों में किसी भी तरह का तनाव हमारी उत्पादन के उपर विप्रित प्रभाव डाल सकता है। किसान भाईयों, यदि आपको खेती बाड़ी से सम्मन दित, किसी भी तरह का कोई भी प्रशनों, तो नीची दिगए कमेंड बोक्स में जरूर पूछें। किसान भाईयों, हम सबी ने चाच और नर्यल पानी का इस्तिमाल तो किया है और इसका आनंद भी लिया है। किसान भाईयों, आईए जानते हैं इसे बनाने के लिए आविशक शामकरी के बारे में। इसके लिए किसान भाईयों हमें लगेगा एक 20 लिटर का ड्रम साती 5 लिटर चाच या मठा एक लिटर नरियल पानी एक लिटर फलोका रस साती 100 ग्राम हल्दी और 20 ग्राम हींग सर्व परतम किसान भाईयों इसे बनाने के लिए हमें एक 6 लिटर चाच या मठा है उसे डालना होगा जो एक लिटर नरियल पानी एक लिटर फलोका रस 100 ग्राम हल्दी इन सभी को अच्छे तरीके से मिलाना होगा इसके बाद में किसान भाईयों जो हमने 20 ग्राम हींग ली है उसको अच्छे तरीके से बारिक पीस करके इसमें मिलानी होगी इसके बाद एक लकड़ी की सायता से घड़ी की सुई के आकार में 20 बार सीधा और 20 बार उल्टा घुमाना होगा इसके बाद किसान भाईयों इसे एक लीटर जो गोल है हमारा उसे 10 लीटर पानी के साथ मिला कर 15 लीटर की टंकी के साथ इसका छड़काप करना होगा साथी किसन भाईयो, इसके चड़काप से अपनी फसलों में रोग प्रितिरोदक छमता तो आएगी ही, साथ में फसलों का उत्पादन अच्छा होगा इसके अलावा किसन भाईयो, इसमें किसी भी तरह का कोई भी फखकुनदी जने तो नहीं पहुचाएगा, फसलों में किसी भी तरह का कोई तनाब नहीं होगा, और हमें उत्पादन भरपूर मिलेगा प्रिये किसंद भाईयो भारत एगरी का यह जुगार अपनाए अपनी पसलों को तनामुक्त कर अच्छा उत्पादन पाएं। प्रिये किसंद भाईयो दी गई जानकर यदि आपको महदो पूर्ण लगी तो इसे लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा किसंद भाईयो के सांद शेर करें और भारत एगरी के इटू चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।